हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज मैं दोस्तों ये देखें ये रजनी गंधा का पौधा है जो भल्ब से हम लगाते हैं तो आज मैं रजनी गंधा पी ही काम करने जारी है देखें इस तरह से ये ऊपर-ऊपर का पुरा शूग गया है वैसे में इसमें सोची ब catching देने लेकिन देखें इस तरह से यह गंवला मिलकुल ए प्लास्टिक था पाउाट तो यह इस तरह यह इस तरह से देखें बल इतने ज़्यादा हो गए कि गाकर कहीं जगह इस तूट गया है49 तो इसके बल भी बहुत ज़्यादा बढ़े गए पहले से काफी ज़्यादा इसमें हो गए हैं तो इसे मुझे पूरा निकालना पड़ेगा निकाल के मैं इसे फिर से दूसरे मिट्टी के गमले में इसे रिपोर्ट करूंगे एक ये भी है पौद एक गमला इसमें भी रजनी गंदा का ही बल्ब है या इसे दिख इसमें भी अभी हैं पर इतने ज़्शान नहीं हुए हैं इसे में काफी ज़्यादा हो गए हैं एक गमला और मेरे पास प्लास्टिक का में मारी में लगाए है तो आप ये इसमें तूड़ जया है तो चलू यहां निकाल देखी को पहलूरी तरह चीटी बहुत ज़्यदा भरी हो ये देखे नीचे नीचे ना पानी लग रहा है उखर तो बिलकुल नहीं लग रहा था Aha और इसमें इस्तवा हैं कॉत यह अधा हैं तो पैसे में थोड़े देर के लिए पहले इसे छोड़ देती हो इस से ताकि यह जो चीटे ये भाग जाए कि फिर उसके बाद इसमें मैं जिते बल्बंब निए निकाले नहीं ती एप छैंद बी किस कि यहाँ पर भी देखें बना हुआ कि इह देखे दोस्तों यह लगभग दुन हो गए और दो दिन तक दिन तक मैंने छोड़ दिया था तब इसके मिट्टी रेखे किती गीली थी इसमें बहुत चीटी थी इसके बीच बीच जो जगा है इसमें भी चीटी पहुच गई की काफी जदा तो इसी वज़े से मुझे दो दिन तक इसे छोड़ना पड़ा क्योंकि एक बार रिपोर्ट कर देंगे ना हम उसके बाद तो ह तो देखें यहां पर यह बहुत और यह दोनों अच्छे तरीके से इसमें दूब भी लग गयी है और जितनी भी चीटिया थी हो भी सभी भाग गई है यह मिटी कमला है यह लगवा है कि दोस्तों 12 इंच का गमला है तो थोड़ा में जो घेरा है ना यह थोड़ा सा बड़ा है इसमें करती हूं क्योंकि काफी ज़्यादा बंब इसमें देखे रेडी हो गए है त्यार हो गए तो मैं सुष्टिस अभी एक ही में आ जाए देखे छोटी-छोटे से बल्ब कितने ज़्यादा त्यार हो गए है यह दिखे लेकिन जो आगर हम सोचेंगे ना इसमें अगर फ फूल नहीं देगा फूल यही देगा जो यह बड़ा वाला है बल्ब जो है यही फूल देगा कितने भी यह बड़े-बड़े हैं यह फूल देंगे और जो यह छोटे-छोटे साइड से निकल ले यह अभी तो फूल नहीं देंगे यह एक दो साल इसमें फूल लेने में इस तरह से चार बल्ब आये थे चार से आप देख सकते हैं इसमें हो गए हैं एक और गमले में हैं दिखाती हुए इसमें भी मेरे यही है बारिक बारिक हो जाती है तब ही मुझे कोई भी पौधर ही फोटिंग कहते हैं अच्छा अब अब इसमें देखें कि यह वर निकम पोड़्स तो इसमें अच्छी तरीके से हम खाद देंगे थाकि बार-बार तो हम सूखी खाद नहीं दोस्तों दे पाएंगे लिक्विट होती है तो गुडाई करना तो मुश्किल हो जाएं और यहां पर मैं लिए हूं नीम खली और यह लिए हूं एपसम सॉल्ट एपसम सॉल्ट ज़रूरी है क्योंकि काफी टाइम हो गया है मार्च का महीना खता है आज है चवदादारी तो इसकी जल्दी ग्रोथ के लिए मैं निकल के आना है वह फूल निकलेगा और जल्दी होगा क्या मार्च का महीना दोस्तों चाले इसे फेबुरुरी में हमें काम कर लेना चाहिए था और यह देखे थोड़ा समय ले रहे हैं कोको को को कोड़ से थोड़ी हलकी हो जाती है हमें गंवला उठाके रखने में सब्सक्राब 2ником और ज्यादा फैलनी में इन्नों का आराम मिलें तो चलिए मिक्स कर लेती यह देख्यें यहां पर मैंने फट्थर रख दिया है और अब मैं इसमाइब डालदेते हूं और अब मैं यह इस तरह से ही इसी रख देती हूं इसी तरह से करें भी ये चुछ शोटे वाले हैं यह है यह इस में ऐसी च्छोटे भा rash i yo इसी तरह से इसी में सभी इसमें आधे लगाना चाहिए तिके गमला देखे पहले से ये बहुत जादा भर गया है उसी तरह से और इसमें थोड़ी सी जगा ये भी थोड़ी जगा भर जाएगी ये देखे इसमें मैंने थोड़े लगा दिये हैं बाकी के थोड़े में इतने निकाल ली हूं ये मैं कोई छोटे से पॉर्ट में लगा चुकी हो बस इसमें आप देना है पानी पानी देखर इसे में पूरी धूप में रखूंगी क्योंकि चाया में तो इसे नहीं रखूंगी और इसा कोई प्राब्लम नहीं है दूसरा कोई पौधा होता है तो उसे हमें बिल्कुल शेड़े एरियम रखना पर यह बल्प का पौ जाएगा और जो बचelles में इसमें लगा घूँ लगा दै कंटी का रभा है अभी कोई गमला खाली तो नहीं छोटा तो इसी में इसे लगा देती हैँ कि इसे एकटी आखिये पूरा पर्मिरा हो गया और इसमे पानी डाल दी में गो दूसरा ये दिवरे इसमें लगा दिया जो डबे में तो इसमें भी मैंने पानी डाल दिया है अब इसमें स्रीफ मुझे लिक्पिट फटिलाइजर दोस्तों अब टाइम से टाइम डालना पड़ेगा जिससे इसकी ग्रोथ फास्ट हो और जल्दी इसमें फ्लावर निकल के आए तो बस इसे दोस्तों रिपोर्ट कर देखते के कितनी दिन में इसकी पत्तिया सब लिखल के आती है तो चलिए बस यहीं था दोस्तों वीडियो मिलते हैं फिर नेक्त कोई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई